Hey welcome back to the channel one I hope you guys are doing absolutely fine. अगर मैं आपसे बोलूं आपको अब free fire में कहीं पे भी कोई भी GLOO WALL देखने को नहीं मिलेगा, और साथ ही साथ अगर मैं बोलूं कि free fire के बरमूडा मैप में आपको एक और मैप अंदर ही देखने को मिलेगा तो आपका रिएक्शन कैसा होगा? और ऐसे ऐसे शॉकिंग और सीक्रेट अपडेट्स OB40 update में आने वाले हैं ना, जिनको सुनकर आज आप एकदम शॉक होने वाले हो। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना।
The dust and clear my throat.
पहले बात करते हैं फर्स्ट नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है OB40 update के न्यू कैरेक्टर्स को लेकर, जिसमें आपको अपडेट के दिन दो नए कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे और गारंटी के साथ ये दोनों ही कैरेक्टर्स बहुत ही ज्यादा ओवर पावर्ड होने वाले हैं। इसमें से पहला कैरेक्टर है अवेकन आलोक, जिसको आप एलीट डीजे आलोक भी बोल सकते हो, जिसकी एबिलिटी ये होगी कि जब भी ये डीजे आलोक वाला स्किल यूज करेगा ना, तो ये हर दो सेकंड में म्यूजिक बना हुआ सर्कल छोड़ेगा और इस म्यूजिक वाले सर्कल के पास अगर आपका टीममेट जाएगा तो उसके अंदर इलीट आलोक की एबिलिटी जाएगी और हर एक सेकंड में आपके टीममेट का तीन तीन एचपी बढ़ता रहेगा और इसकी शक्ति 10 सेकंड के लिए चलेगी, मतलब टोटल आपके टीममेट का 30 एचपी बढ़ेगा। और ऐसे ये बहुत सारे म्यूजिक नोट वाले सर्कल छोड़ेगा जो आपका पूरा का पूरा स्क्वाड यूज कर सकता है। तो है ना एकदम कमाल की एबिलिटी। अब दूसरा जो कैरेक्टर है वो इससे भी ज्यादा दुगना खतरनाक है और मजे की बात है कि इस कैरेक्टर का जो स्किल है वो एक पैसिव स्किल है और इस कैरेक्टर का नाम है सोनिया। इसकी एबिलिटी ये है कि जब आपको कोई एनिमी डैमेज देगा ना और आपकी हेल्थ पूरी डाउन हो जाएगी ना, तो आपको अपने आप ही 150 का टेम्परेरी एचपी मिलेगा और चाहे आपका एनिमी आपको 1000 का भी हेडशॉट मारेगा ना तो आप फिर भी नहीं मरोगे, लेकिन जो वो 150 का टेम्परेरी हेल्थ है ना वो आपको सिर्फ 6 सेकंड के लिए मिलेगा और उन 6 सेकंड्स में ही आपको अपने एनिमी को मार देना है। अगर मार पाए तो आप बच जाओगे, लेकिन अगर 6 सेकंड्स के अंदर अंदर ही नहीं मार पाए तो आप अपने आप ही मर जाओगे। मेरी बात याद रखना, एक कैरेक्टर क्लैश स्क्वाड में एकदम तबाही मचाएगा। अब कैरेक्टर्स की बात हो ही रही है तो मैं आपको बताना चाहूंगा इस अपडेट में free fire चार कैरेक्टर्स को इंप्रूव भी करेगा, जिसमें से एक है दिमित्री, दूसरा है थीवा, तीसरी है ओलिवा, चौथी है कैपेला। और इनके जो इंप्रूवमेंट्स होने वाले हैं उसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे डाल रहा हूं, आप चाहे तो वीडियो पॉज करके देख सकते हो। अब बात करते हैं सेकंड नंबर पे जो हमारा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रहा है, जो है GLOO WALL को लेकर। अब आपको अपडेट के बाद कहीं पे भी GLOO WALL देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अब सब प्लेयर्स के बैग में ऑटोमेटिकली GLOO WALL आ जाएगा और वो पॉसिबल होगा GLOO WALL मेकर से। जब आप प्लेन से लैंड करोगे ना, आपके बैग में ऑटोमेटिकली GLOO WALL मेकर आ जाएगा जो आपका GLOO WALL बनाता जाएगा। और जब आप जमीन पे उतरोगे ना, आपके हाथ में एक ग्लूवाल ज़रूर होगा। लेकिन याद रखना, ज़मीन पे, घरों में आपको कहीं पे भी ग्लूवाल अब नहीं मिलेगा। ना ही अब आपको वेंडिंग मशीन में ग्लूवाल मिलेगा। और अगर आप किसी एनिमी को मारोगे भी ना, जिसके पास दस ग्लूवाल भी होगे, आपको फिर भी उसके लूट के नज़दीक जाकर भी सिर्फ़ दो ही ग्लूवाल मिलेंगे। और ये चीज़ free fire ने इसलिए किया ताकि सारे प्लेयर्स के पास इक्वल ग्लूवाल रहे। लेकिन ये बात कितनी अजीब लगती है ना कि अब आपको लूट करने के टाइम कहीं पे भी ग्लूवाल नहीं मिलेगा। अब ग्लूवाल की बात कर ही रहे तो एक और ग्लूवाल का खतरनाक अपडेट मैं आपको बताना चाहूँगा। अपडेट से पहले आप लोग ग्लूवाल लगाने के लिए क्या करते थे? पहले ग्लूवाल पे दबाते थे, फिर फायर बटन पे दबाते थे, तब जाके ग्लूवाल लगता था। लेकिन अब अपडेट के बाद आपको सिर्फ़ ग्लूवाल पे दबाना है और वो अपने आप ही लग जाएगा। मतलब अब ग्लूवाल लगाने के लिए फायर बटन को दबाना ज़रूरी नहीं है। मैं जानता हूं कि ये चीज़ शुरू में थोड़ी प्रॉब्लम करेगा, लेकिन बाद में जाकर इस चीज़ से खेलने की स्पीड और इंक्रीज होगी। बाकी जो ग्लूवाल के और सीक्रेट अपडेट्स है उसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे डाल दूँगा। अब बात करते हैं थर्ड नंबर पे जो हमारा एक और बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है क्लैश स्क्वाड को लेकर। अब आप लोग क्लैश स्क्वाड में दो दो एक्टिव स्किल्स ले सकते हो। मतलब आप लोग अब क्लैश स्क्वाड में आलोक और क्रोनो को एक साथ यूज़ कर सकते हो। और ये free fire की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि आप एक गेम में दो दो एक्टिव स्किल यूज़ कर सकते हो। इसके लिए आपको क्लैश स्क्वाड में सीएस डुओ एक्टिव स्किल पे क्लिक करना है और फिर गेम स्टार्ट करना है। और जब आपका गेम स्टार्ट होगा ना, तो आप शुरू में ही कोई भी दो एक्टिव स्किल सेलेक्ट कर सकते हो और उन्हीं स्किल्स को पूरी गेम में यूज़ भी कर सकते हो। और याद रखना ये सीएस रैंक मोड की बात चल रही है और ये चीज़ तब से शुरू होगी जब सीएस का नया रैंक सीज़न आएगा। अब क्लैश स्क्वाड की बात चल ही रही है तो मैं आपको एक और क्लैश स्क्वाड के बड़े अपडेट के बारे में बताना चाहूँगा। अब आपके क्लैश स्क्वाड में एक नई जगह ऐड होने वाली है जिसका नाम है रिमनाम विलेज। लेकिन ये पुराना वाला रिमनाम विलेज नहीं होगा क्योंकि free fire OB40 update में रिमनाम विलेज को पूरा चेंज करने वाला है। आप बैकग्राउंड में देख सकते हो कि नया वाला रिमनाम विलेज कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये नया वाला रिमनाम विलेज ना सिर्फ़ क्लैश स्क्वाड में नहीं बल्कि बीआर रैंक में भी आएगा। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है free fire के बॉट्स को लेकर। गाइस अपडेट से पहले अगर आपकी गेम में कोई बॉट होता था ना और अगर आप उसको मारते थे ना तो वो स्पेक्टेट नहीं करता था। लेकिन अब अपडेट के बाद अगर आप किसी बॉट को मारोगे ना, वो आपको स्पेक्टेट भी करेगा और लाइक भी देगा। और साथ ही साथ अब जो बॉट्स हो गए ना, वो पूरा का पूरा नॉर्मल प्लेयर्स की तरह खेलेंगे। मतलब क्राउच भी करेंगे, प्रोन भी करेंगे। आप अगर उनके नज़दीक जाओगे तो वो टीम अप भी करेंगे। और ये चीज़ ना मेरे को भी देखकर आज बहुत हँसी आई। और आप भी इस चीज़ को बैकग्राउंड में क्लियरली देख सकते हो। अब फिफ्थ नंबर पे जो हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रहा है, जो है old free fire को लेकर। गाइस फाइनली हमारे old free fire की लॉबी का ये वाला म्यूज़िक वापस आ रहा है।
सच में ना ये सुनकर पुरानी यादें ताजा हो गई। अब पुराने free fire की बात चल ही रही है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ लीक्स निकल के आ रही है कि नए सीजन में पुर्गेटरी मैप वापस आ रहा है और साथ में कुछ पुरानी चीजें भी। अब क्या पता free fire अपडेट के दिन कुछ सरप्राइज दे दे, लेकिन ये चीज ऑफिशियली तो नहीं पता चली, लेकिन इस बार इसके चांसेस बहुत ज्यादा है। और ऐसा देखा भी जा रहा है कि free fire कुछ अपडेट से पुरानी चीजें वापस ला रहा है, जैसे पुराने अपडेट में हमारे काला हरी मैप को वापस लाया था। अब जो होगा वो तो अपडेट वाले दिन ही पता चलेगा। अब सिक्स नंबर पे जो हमारा बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रहा है, जो है free fire के मैप के अंदर भी आपको अब नया फ्लोटिंग मैप देखने को मिलेगा। इस अपडेट के बाद आप जब गेम में आओगे ना, आपको ऊपर आसमान में एक फ्लोटिंग आइलैंड दिखेगा, जो आप देखकर थोड़े शॉक हो जाओगे कि आखिर ये कौन सी जगह है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो आपको आसमान में एक नई चमत्कारी जगह दिख रही है ना, यहाँ आप तब पहुंचोगे जब आप शुरू में गेम में मर जाओगे और आपको यहाँ पे मौका मिलेगा फिर से रिवाइव होने का। यहाँ पे रिवाइव होने के लिए आपको ऊपर वाले रिवाइव बार को पूरा चार्ज करना पड़ेगा और ये चार्ज पता है कैसे होता है? एक तो यहाँ पे जो आप नाइफ से एनिमीज को मारोगे उससे चार्ज होगा, दूसरा आप जो इन टाइल्स पे चलोगे उससे चार्ज होगा, तीसरा अगर आप इन क्यूब्स पे नाइफ मारोगे उससे चार्ज होगा। लेकिन याद रखना ऊपर दिए गए टाइम में ही आपको उस पूरे बार को पूरा चार्ज करना पड़ेगा और तभी जाकर आप खुद से रिवाइव हो जाओगे। और ये फ्लोटिंग आइलैंड वाला मैप आपको सोलो में भी दिखेगा, डुओ में भी दिखेगा और स्क्वाड में भी दिखेगा। और दूसरी बात भी याद रखना कि एक गेम में आप लोग सिर्फ यहाँ पे एक बार आ सकते हो। अब बात करते हैं सेवेंथ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है न्यू फीचर्स को लेकर। पहला फीचर है माइलस्टोन अचीवमेंट सिस्टम, जिसमें आपको चैलेंज कंप्लीट करने पे नई अचीवमेंट्स अनलॉक होगी। मैं जानता हूं कि सुनने में बहुत बोरिंग लग रहा है, लेकिन अचीवमेंट्स अनलॉक करने पे आपको इतनी सारी चीजें फ्री मिलेगी ना, जो आप देख कर ही ना एकदम खुश हो जाओगे। और सच बोलूं तो ये चीज मेरे को भी अच्छी लगी, क्योंकि अब free fire ज्यादातर चीजें फ्री दे रहा है। दूसरा अपडेट जो यहाँ पे निकल के आ रहा है वो है न्यू लॉबी को लेकर। गाइस अपडेट के बाद आपको इतनी ज्यादा सिंपल और इतनी अच्छी लॉबी देखने को मिलेगी जिसमें आपको सारी की सारी चीजें एकदम सामने ही मिलेगी। जैसे कि आपको कैरेक्टर चेंज करना है वो भी एकदम सामने ही मिलेगा, आपको किसी को मैसेज करना है तो वो भी एकदम लिखा हुआ ही आएगा। आपके टीम में कोई बंदा होगा जो रेडी नहीं कर रहा होगा, आप उसको सीधा रिमाइंडर भेज सकते हो। जो हमारी इनविटेशन लिस्ट है उसको एकदम आसान कर दिया गया है। टीम में बहुत सारी अच्छी अच्छी क्विक मैसेज को ऐड किया गया है और बहुत सारी इन गेम मैसेज को भी ऐड किया गया है, जैसे कि आप बैकग्राउंड में सुन सकते हो।
The arsenal. Get in the car. Come here.
Come here. Get in the car. Go For the arse.
और सबसे अच्छी बात, अब आप इन क्विक मैसेज की वॉइस को भी चेंज कर सकते हो। मतलब आप अपने जेंडर के हिसाब से भी वॉइस रख सकते हो। लड़की हो तो फीमेल वॉइस, लड़के हो तो मेल वॉइस। स्पॉन आइलैंड का पूरा लुक चेंज किया गया है, जिसमें आपको अब ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है और आपका मैच पांच छह सेकंड में ही स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि अब आपका स्पॉन आइलैंड सीधे प्लेन में ही है। और भी बहुत सारे अपडेट्स आए, जैसे कि नया पग पेट आया है, जिसमें कि कोई स्किल तो नहीं है, लेकिन आप उसमें खुद से स्किल लगा सकते हो। लास्ट में वेपन एडजस्टमेंट की बात करें तो M eighteen eighty seven, charge buster, mag seven, Trogon, Bizon, M P forty, Thompson, X M eight, M ten fourteen, इन सभी गन्स में थोड़ी चेंज होने वाली है। जो गन्स इनमें से अच्छी नहीं चलती थी उसको अच्छा बनाया गया है, और जो ज्यादा ओवर पावर थी उसका पावर थोड़ा सा कम कर दिया गया है, ताकि गेम में हर कोई बंदा हर एक गन चलाए। तो यही था इस आज के अपडेट वाले वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो पे, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.